हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का ज्यान रत चैनल पर फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने इंजिनिरिंग ड्रोइंग्स का पाल्ट फोर लेके आया हूँ इसमें मैं ने जो है आपके जो भी टॉपिक्स पहले पढ़ाये थे उन पर फ्रेंड्स बहुत ही इंपोर्टेंट्स क्वेशन जो अकसर एक जाम मैं पूछी जाते हैं और इंपोर्टेंट्स क्वेशन है फ्रेंड्स उनको लेके आया हूँ और एक बात और फ्रेंट्स अगर जो भी अभी हमारे चैनल ग्यान रत पर फ्रेंट्स नए हैं वो नीचे सब्सक्राइब स्कार रैट कलर में बटन दिख रहा होगा उस पे क्लिक कर लें और बैल आइकन को दबा लें से कि यहाँ फाइदा होगा जब भी मैं नहीं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको पता लग जाएगा यहाँ पर रेलेटेट सारी वीडियो अपलोड की जाती है जैसे बेसिक साइन्स एंड इंजीनियरिंग साइन्स में यहाँ पर मेजर उनिट्स वाला पार्ट है उसक बैओं के बीत में वह कितना होता है लुगली दे में नहीं देखा तो इस देखो होता हैhst दिखर्श और ब्लैड होगा जो यह एंगल है यहां पर यह आपका 90 डिग्री का बना है तो फ्रेंट से बहुत ही important question है कि जो head और black के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है friends दूसरा question है ebony in drawing board is used for ebony होती है drawing board में उसका use किसलिए करते हैं compass के लिए battens के लिए strip के लिए या T square के लिए तो friends जो drawing board होता है उसमें ebony का use हम T square के लिए करते हैं तो friends यह आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था तो friends यह आपके लिए यह रहा देखो friends यह drawing board हो गया और जो यह यह T square है friends तो यहाँ पर जो यह वाला portion है इसको ebony बोलते हैं यहाँ पर हम जो यह T square है इसको fit करते हैं और इसको यहाँ move होता है इससे हम जो horizontal lines को draw करते हैं friends next question है T square किस का बना होता है बहुत important question है friends spine का ओक का महागोनी का यह फर का यह लकडियों के प्रकार है तो friends जो T square होता है friends वो महागोनी की लकडि का बना होता है बहुत important question है friends friends next question है in drawing boards connecting wood strips called friends drawing board होता है उसमें जो हमारे board को connect करने वाली जो पत्तियां होती है उन्हें क्या बोलते हैं तो option a ebony strips baton या stacks the friends connecting wood strip होती है उसे जो है बैटन बोलते हैं क्या बोलते हैं friends baton बोलते हैं तो friends यह रहाद देखिए यहां पर drawings board आगी यह connecting एक यह और एक यह तो यह दो जो दिख रही है incline line and angle parallel lines can draw भाई तो ये सब lines किसके द्वारा draw होती है फ्रेंड्स option AT square, mini drafter set square या protector तो फ्रेंड्स ये सारी lines और ये angles जो हम mini drafter से draw कर सकते हैं फ्रेंड्स आपने देखा होगा mini drafter कुछ ऐशा होता है फ्रेंड्स इसको जो है यहां से हम एक true होता है से हम जो drawing bolt पर fix करते हैं और ये घूमता है यहां से फ्रेंड्स ये इससे जो आपकी horizontal line इससे vertical line और फ्रेंड्स जो यहां पर दिख रहा हो यह आपका जो है यहां से हम फ्रेंड्स जो angle lines को draw करते हैं तो फ्रेंड्स ये आपका है आपका mini drafter फ्रेंड्स to make drawing bolts how much strips use फ्रेंड्स जब हम drawing bolts को बनाते हैं तो उसमें कितनी strips का use होता है तो फ्रेंड्स option A 4 to 6 6 to 8, 2 to 4, 5 to 8 तो फ्रेंड्स जब भी drawing bolts बनता है तो उसमें 4 से 6 strips का use होता है कितना बहुत important question है फ्रेंड्स 4 से 6 दो, तीन, चार पांच and 6 यहां पे भी 6 strips का use हुआ है तो इन्हें बोलते हैं इसलिए हम यहां पे drawing bolts में या तो 2 या 6 strips 2 से 6 strips का use करते हैं ओके फ्रेंड्स फ्रेंड्स next question है hardness of pencil is increased by बहुत important question है कि जो pencil की कठोड़ता किस से बढ़ती है option A by increasing amount of clay clay का amount बढ़ा के clay का amount घटा के graphite का use करके या कोई नहीं तो इसका जो option है फ्रेंड्स वो है option A by increasing amount of clay clay का amount अगर हम बढ़ा दें तो इससे जो हमारी pencil होगी उसकी hardness बढ़ जाती है फ्रेंड्स next question है for drawing boundary lines which pencil is used तो फ्रेंड्स जोग जब इसमें option है देखो H, HB, B या 2B तो फ्रेंड्स जब भी हम drawings में boundary lines खीशते हैं तो फ्रेंड्स हम इसमें HB pencils का use करते हैं बहुत ही important है फ्रेंड्स ये question फ्रेंड्स next question है center line and access line draw by तो फ्रेंड्स जो center and access line होती है किसे draw होती है 2H and 3H, B, 2B and B या none फ्रेंड्स जो center line and access line होती है वो हमारी 2H and 3H pencils होती है उनसे draw करते है बहुत ही important question है फ्रेंड्स दूसरा question है by using mechanical pencil फ्रेंड्स जो mechanical pencil होती है वो उससे हम कितनी मोटी जो है line को draw कर सकते हैं तो फ्रेंड्स option है 0.3, 0.5, 0.7 या all तो फ्रेंड्स जो mechanical pencil होती है उससे हम 0.3, 0.5 और 0.7 तीनों प्रकार के जो है line की thickness को draw कर सकते हैं तो इसका option होगा D all यानि सारे फ्रेंड्स फ्रेंड्स next question है main line and final line drawn by तो फ्रेंड्स जो main line और final lines होती है उसको किसके द्वारा draw करते हैं option है hard pencil, soft pencil, both या none तो फ्रेंड्स जब भी ऐसा question आए कि main line और final line किसे draw करते हैं तो हमारा option समेशा जाएगा friends hard pencil की और से क्योंकि जो hard pencil होती है friends उससे जल्दी मिठता नहीं है इसलिए हम उससे main lines को या आपकी final lines को draw करते हैं friends next question है बहुती important hardest pencil ही सबसे hard pencil कांसी होती है 6H, H, 5H या 9H तो friends जब भी पुछा जाए सबसे hard pencil कांसी होती तो आपका answer होना चाहिए friends 9H सबसे hard होती है friends 9H friends next और ये भी बहुती important question है friends सबसे soft pencil कांसी होती है तो option A B, 2B, 5B और 7B friends अगर पुछा जाए सबसे soft pencil कांसी होगी तो आपका answer हमेशा होगा 7B, सबसे soft होती है 7B, ok friends friends next question है total type of pencil used in engineering drawings friends engineering drawings में total कितने types की pencil used होती है option A 20, 15, 18 या 12 friends जो इसका answer होगा जो आपका होगा 18, total 18 types की pencil आपके engineering drawings में यूज होती है जो total 3 types की होती है और एक type में 6 होती है तो total आपकी हो गई friends 18, ok friends बहुत ही important question है friends next question है making drawings bold we used drawings bold किस लकड़ी के बने होते हैं ओक, फर, महागोनी या ओक और फर दोनों तो friends जो drawings bold होते हैं ओक के भी बने होते हैं फर के भी बने होते हैं इसका answer होगा both A and B जो महागोनी होता है friends उससे drawings bold नहीं आपको पहले उपर बताया था friends जो T square तो इससे T square ड्रॉ करते हैं ok friends T square, sorry friends बना होता है friends next question है size of T zero type T square बहुती important question friends की जो T zero type T square होता है इसका size क्या होता है 1000 plus minus 10 1200 plus minus 5 1500 plus minus 10 या 500 plus minus 5 तो friends जो T zero होता है जो उसका size होता है option number C 1500 plus minus 10 1500 plus minus 10 बहुती important question है friends next question है size of T one type T one का size कितना होता है 1000 plus minus 10 700 plus minus 10 1200 plus minus 5 800 plus minus 5 तो जो T one होता है उसका size होता है option A 1000 plus minus 10 बहुती important है friends जो इसके question हमें साब पूछे जाते हैं इनको आप देख लें friends next है D zero यानि जो drawing bolts D zero चार टाइप के होता है D zero D one D two and D three इन चारों के आपको size पता होने चाहिए तो friends जो D zero types drawing board होता है उसका size क्या होता है 1500 गुना गए 1000 गुना गए 25 1000 गुना गए 5000 गुना गए 25 500 गुना गए 350 गुना गए 15 और 2000 गुना गए 1000 गुना गए 25 तो friends जो D zero size होता है उसका होता है 1500 गुना गए 1000 गुना गए 25 तो friends 2 उसका साीज क्या होता है 1000 गु Νागई 600 गुनागई 25 700 गुनागंई 2500 आफंट्राइ नेट्स क्वेशन है टूमें इंडराइंग गूर्ड वी फिर्दड़ यूज। ट्रेंडस ड्रोईंग बर्ड बनाने के लिए कौंसी लखडी का यूज करते हैं हार्ड़ूड, सॉफ्टूड, मीडियम हार्ड वूड या प्लास्टिक तो जब भी ड्रॉइंग बर्ड बनाते हैं तो उसमें हम जो है, सॉफ्ट लखडी यानि softwood का यूज करते हैं क्योंकि इस पर हमें जो है board pin को जो है जब seat रखते हैं तो seat को fix करने के लिए board pin आपका यूज करते हैं तो जो आस्तानी से उस पर लग जाए इसलिए softwood का यूज करते हैं friends next question है A0 seats का size क्या होता है 841 गुणा गए 1190 420 गुणा गए 594 गुणा गए 210 या 140 गुणा गए 210 तो friends बहुती important question है जो A0 size होता है उसका होता है 841 गुणा गए 1190 friends आपको ये सारे पता होने चाहिए जो A0, A1, A2, A3, A4 and A5 के size क्या होता है ये मैंने जो आपका engineering drawings का video 1 अपलोड किया था friends उसमें बताया है वहां से आप देख सकते हैं friends next question है A4 seat का size क्या होता है 148 गुणा गए 210 210 गुणा गए 297 500 गुणा गए 210 420 गुणा गए 594 तो friends इसका जो answer होगा A4 seat का size होता है 210 गुणा गए 297 okay friends next question है the ratio of drawing sheets length and breath is friends पहला option है 1 ratio 2, 2 ratio 1, under root 2 ratio 1 या 1 ratio under root 2 तो friends जो drawing sheets होती है इसकी length और जो breath होता है उसका जो ratio होता है friends L ratio जो B होता है option D बहुती important question 1 ratio under root 2 friends बहुती important question है area of A0 type seats तो friends जो A0 type area कितना होता है 0.5, 0.5 meter square, 1 meter square, 2 meter square या 1.5 meter square तो friends जो A0 seats होती है उसका area होता है 1 meter square और यह जो A0 type seat होती है सबसे बड़ी seat होती है बहुती important question है friends okay friends next question है देखो friends आई गया कि कौनसी seat सबसे बड़ी होती है A1, A4, A0, A2 तो friends अभी ऊपर बताए तो A0 होती है वह सबसे बड़ी होती है जिसका जो अभी बताए था कि जो area होता है 1 meter square होता है तो friends यह थे जो आपके engineering drawings से related important question जो आपके CBT2 में ALP में बहुती मददगार साभीत होंगे तो friends यहाँ पे railway से related सारी वीडियो अपलोड किये जाते हैं तो friends अभी तक जिन लोगों ने हमारे चैनल ग्यान रत को friends सबस्क्राइब्स नहीं किया है तो नीचे रैट कलर में सबस्क्राइब्स का बटन दिख रहा होगा तो सबस्क्राइब्स कर लें इस ते और बैल आइक